खेती में लगभग 30 से और 50 परसेंट तक उत्पादन प्रभावित होता है भैया खरपतवारों की वजह से। जो किसान अपनी फसल के अंदर खरपतवारों का सही समय के ऊपर नियंत्रण कर लेता है वो अपनी फसल का उत्पादन 30 परसेंट बढ़ा लेता है, और जो किसान अपनी फसलों के अंदर थोड़ी सी लापरवाही करके और खरपतवारों का सही समय पर नियंत्रण नहीं करता है उसका उत्पादन 30 परसेंट से 50 परसेंट तक कम निकलता है। और कई बार और बहुत से खेतों में तो हमने देखा है कि खरपतवारों की वजह से 50 परसेंट नहीं भैया 70 परसेंट तक उत्पादन प्रभावित हो जाता है। विशेषकर अपन बात करेंगे कुछ ऐसे चुनिंदा खरपतवारों के ऊपर जो इस टाइम पर नासूर बन चुके हैं, जिनकी वजह से किसान सबसे ज़्यादा परेशान है, उसको ख़त्म करे तो कैसे ख़त्म करे। साथ ही अपन बात करेंगे सोयाबीन, धान, कपास, मक्का, बाजरा, इस टाइम पर जो ये फसलें चल रही है उन फसलों के अंदर खरपतवारों पर किस तरह से नियंत्रण करें, सिंगल शॉट समाधान बताऊंगा। तो नमस्कार, मैं इंद्रपाल यादव स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Desh ki Jaan hamare kisan चैनल पर। जिस खेत के अंदर खड़ा हुआ हूं इस खेत के अंदर खरपतवार नाशक का स्प्रे कर रखा है, उसका रिजल्ट भी दिखाऊंगा। बहुत ही खतरनाक खरपतवार जो इस टाइम पर हमारे देश के अंदर बहुत तेजी से बढ़ रहा है और एक तरह से नासूर बन चुका है, किसानों की नाक में दम कर रखा है, उसको अपन ख़त्म कर रहे हैं इस खेत के अंदर। फिर दूसरी बात आती है, इस टाइम पर अपन खेतों के अंदर फसलें तो लगा लेते हैं और खेतों के अंदर हम खरपतवारों का नियंत्रण भी कर लेते हैं जब जैसे ही अपन फसल लगा रहे होते हैं। बाकी हमारे खेत के मेड़ होते हैं या खेत की नल होती है जिसके अंदर से पानी चलता है, वहाँ पर बहुत से खरपतवार हो जाते हैं। क्या उनको भी अपन पूरी तरह से ख़त्म कर सकते हैं? तो हाँ भैया, उसको भी कर सकते हैं, वो भी बताऊंगा आप लोगों को। इस वीडियो के अंदर कोशिश करूंगा अधिकतर फसलों को कवर करने की। सबसे पहले अपन बात करते हैं कुछ ऐसे खरपतवार जो हमारे देश के अंदर बहुत तेज़ी से बढ़ते जा रहे हैं और एक तरह से नासूर बन चुके हैं, तो उन खरपतवारों को किस तरह से अपन पहचानें और उन खरपतवारों को अपन किस तरह से ख़त्म करें, और ख़त्म भी बिल्कुल एकदम इस तरह से कर दें कि दोबारा उस खेत के अंदर वो खरपतवार आए ही नहीं, बिल्कुल एकदम जड़ समूल से ख़त्म करेंगे। तो सबसे पहला खरपतवार हमारे देश में जो सबसे खतरनाक है भैया वो है नागरमोथ। आइए अपन दिखाते हैं। ये जो नागरमोथ है ये देखिए, ये नागरमोथा अगर एक जगह के ऊपर खेत में चाहे किसी भी एक छोटे से सर्किल में पैदा हो जाओ एक बार, तो फिर आप देख रहे होंगे एक साल में ना ये पूरे खेत में फैल जाता है। इसकी जो जड़ें हैं ना वो नीचे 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 चलती है और जड़ों के अंदर इसमें एक गांठ होती है, एक गांठ से अनेकों गांठ बन जाती है और उस एक गांठ से ना अलग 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 इसके अंदर से जड़ें निकलती चली जाती है। जिस तरह से आदमी में कैंसर की बीमारी है ना, वैसी खेती के अंदर नागर मोथा एक कैंसर की तरह ही बहुत खतरनाक खरपतवार बन चुका है और इसको ख़त्म करना है ना इस टाइम पर बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रखा है। लेकिन भाइयों इसको भी अपन ख़त्म कर देंगे। बिल्कुल आप लोगों को इस वीडियो के अंदर मैं कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा, कुछ ऐसे रासायनिक स्प्रे भी बताऊंगा, कुछ जैविक स्प्रे भी बताऊंगा जिनकी बदौलत आप एक झटके में इसको ख़त्म कर सकते हो। फिर बात आती है दूसरा सबसे खतरनाक खरपतवार। तो भाइयों ये जो खरपतवार आप लोग देख पा रहे होंगे इसको गाजर घास भी बोला जाता है, कांग्रेस घास भी बोली जाती है। ये खरपतवार है ना भैया बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है और ये खेतों में ही नहीं, जहाँ पे भी खाली जगह पड़ी होगी, चाहे शहर हो, गांव हो, सड़क के किनारे, इसका दायरा लगातार साल दर साल बढ़ता जा रहा है। जहाँ पे ये हमारी खेती के अंदर नुकसान कर रही है ना, वहीं पे हमारे स्वास्थ्य के ऊपर भी बहुत ज़्यादा प्रतिकूल प्रभाव डाल रही है। इनकी बदौलत एक तो दमे की बीमारी हो जाती है।
इसके अलावा इससे एलर्जी भी हो जाती है। बहुत से केसों में तो ये देखा गया है कि इसकी बदौलत हुई एलर्जी पूरे जीवन भर खत्म नहीं होती, चाहे आप कितनी ही कैसी ही दवाई लेते रहो। भाइयों इसको खत्म करना बहुत जरूरी है, इसको भी अपन बताएंगे किस तरह से खत्म किया जा सकता है। इसके अलावा फिर बात करते हैं तीसरा सबसे खतरनाक खरपतवार, ये देखिए भैया, ये है बोखना। और विशेषकर जो सोयाबीन की फसल लगाते हैं, मूंगफली की फसल लगाते हैं, कपास की फसल लगाते हैं, और उनके खेत में अगर ये हो गया ना खड़ी फसल में, तो भैया इसको ख़त्म कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा चौथे नंबर पर खतरनाक खरपतवार आता है भैया, जो इस टाइम पर बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा है, भांग। बहुत से खेतों में एक दो पौधे हैं ना वो स्टार्टिंग में उगते हैं, उसके बाद है ना वो बहुत तेज़ी से बढ़ते चले जाते हैं। और पांचवें नंबर पर भैया बहुत से खेतों में, बहुत सी जगह पर, बहुत से स्टेटों के अंदर जो दूब घास होती है ना वो खतरनाक खरपतवार है। अभी पांच तो हुए भैया खतरनाक खरपतवार। इनके अलावा फिर बात आती है जो इस टाइम पर फसलें लगा रखी है, जैसे कि सोयाबीन है, धान है, इसके अलावा मूंगफली है, कपास है, उनके अंदर अलग अलग तरह के खरपतवार होते हैं। तो सबसे पहले अपन इन पांच खरपतवारों को किस तरह से ख़त्म करें उसके ऊपर बात करते हैं। तो देखिए भैया, इनको ख़त्म करने के लिए ना सिर्फ दो टेक्निकल बताऊंगा मैं आप लोगों को। उनको अगर आप सही तरीके से कर देते हो ना स्प्रे, तो ये है ना आपके खेत के अंदर समूल नष्ट हो जाएंगे, दिखाई ही नहीं देंगे भैया। हमने अपने खेतों के अंदर इनको बड़ी आसानी से ख़त्म किया हुआ है और जिस खेत के अंदर मैं बैठा हुआ हूँ इस किसान ने भी इसके अंदर वो स्प्रे कर रखी है। अभी पाँच छः दिन हुए, धीरे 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 जितने भी ये खरपतवार है ना वो खत्म होते चले जा रहे हैं। सबसे पहले तो अपन बात करते हैं भैया इन खरपतवारों को अपन बिल्कुल फ्री में किस तरह से ख़त्म करें। तो भाई जब गर्मी का सीजन होता है ना उस टाइम पर अपन को क्या करना होता है कि खेत की अच्छी गहरी जुताई करनी होती है, उसके अंदर मोटे मोटे ढेले निकालने होते हैं। अगर आपके खेत के अंदर मोटे मोटे ढेले निकल जाएंगे तो जो ये खरपतवार होते हैं, विशेषकर नागर मोथे की बात कर रहा हूं मैं, उसका जो गांठ होती है ना, जो बीज होता है, वो उन डड़ों में, उन ढेलों के अंदर अगर आ गया और उसके बाद लगातार गर्मी पड़ेगी, ऊपर से बहुत तेज़ी से सूर्य का प्रकाश पड़ेगा, लू चलेगी, तो जो वो बीज है ना वो सूख जाता है। इसके अलावा जितने भी अनवांटेड खरपतवार होते हैं उनको अपन जुताई से ही ख़त्म कर सकते हैं। देखो भैया जब गर्मियों का मौसम होता है, अब बात आती भैया केमिकली अपन इसको किस तरह से ख़त्म करें। और इसके अलावा जितने भी पांच तरह के खरपतवार थे ना जो बहुत तेज़ी से बढ़ते जा रहे हैं, किसानों के नाक में दम कर रखा, इनको अपन एक ही स्प्रे में सिंगल शॉट में किस तरह से ख़त्म करें। उसके अंदर पहले नंबर पर आता है भैया Mera 71 नाम से एक पुड़िया आती है सौ ग्राम की, इसके अंदर दानेदार ग्लाइफोसेट आता है। बाकी इसको किस तरह से अपन को यूज करना है इसमें सावधानियां बहुत बरतनी भाई। ये नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड भैया, नॉन सेलेक्टिव का मतलब होता है कि ये किसी विशेष फसल के लिए नहीं बनाई गई या किसी विशेष खरपतवार के लिए नहीं बनाई गई कि ये चौड़े पत्ती का है, ये सकरी पत्ती का है। इसके जद में जो भी कुछ आ गया ना, चाहे आपकी फसल हो चाहे खरपतवार हो, सबका सफाया एक साथ में भाई। इसके अंदर स्प्रे करने से पहले अपन को अपने खेत के अंदर कोई भी फसल नहीं लगानी। जैसे कि ये खेत पड़ा है, इसके अंदर हम प्याज फसल लगाएंगे अगस्त महीने में। अब बरसात का सीजन है, इसके अंदर जितने भी हमारे खेत में खरपतवार थे ना वो सभी उगाए।
अब क्या है कि खेत हमारा जब गीला हो, जब बारिश हो जाए या बारिश नहीं हो, तो अपन को क्या करना, खेत के अंदर पानी दे देना, सिंचाई कर देनी, मतलब खेत के अंदर पर्याप्त नमी बना लेनी अच्छे से। फिर अपन क्या करते हैं कि एक हमारा जो 16 लीटर वाला स्प्रेयर पंप होता है ना, उसके अंदर हम 100 ग्राम एक पुड़िया Mera 71 के डालते हैं, उसमें 2 किलो अपने यूरिया डालते हैं। इन सबको मिक्स करने के बाद ना भैया हम धीरे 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 पूरे खेत के अंदर स्प्रे कर देते हैं। ये सब डालने के बाद फिर अपन देखेंगे लगभग 5 से 7 दिन के बाद जितने भी खरपतवार हैं ना, चाहे वो कितने ही खतरनाक खरपतवार हो, वो धीरे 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 ख़त्म होना स्टार्ट हो जाएगा। मतलब ऊपर से उनकी पत्तियां हैं ना, वो पीली पड़नी चालू हो जाएगी और लगभग 10 से 15 दिन के अंदर वो नीचे जड़ तक चली जाएगी। ये जो हर्बिसाइड अपन ने स्प्रे की थी, और जड़ में जाने के बाद, उस गांठ में जाने के बाद वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। बहुत से किसान भाइयों की एक शिकायत होती है कि भैया Mera 71 स्प्रे करने के बाद भी खरपतवार ख़त्म नहीं होते। भैया या तो आपके पास Mera 71 जो ग्लाइफोसेट है ना वो सही नहीं है, या तो वो नकली आप यूज़ कर रहे हो, या फिर आप अपने पूरे खेत के अंदर ना जिस तरह से आपका खरपतवार है उसके ऊपर आप पूरी डोज नहीं दे रहे हो। देखो भैया हम भी अपने खेतों के अंदर ग्लाइफोसेट यूज़ करते हैं, चाहे वो हमारे खेत हो या फिर खेत की मेड़ हो या फिर जो हमारी नल होती है जिसके अंदर से सिंचाई के लिए पानी आता है हमारे ट्यूबवेल से, उसके अंदर अपन स्प्रे करते हैं, बहुत बढ़िया उसके रिजल्ट मिलते हैं। या फिर इसके अलावा भैया आप Dhanuka कंपनी की जो सेम्प्रा आती है उसके भी बहुत ही ज़बरदस्त शानदार रिजल्ट मिले हैं नागर मोथा के खिलाफ। इन दोनों में से आप कोई भी ले लो और उनकी स्प्रे कर दो। इसके अंदर बस सावधानी यही रखनी भैया, Mera 71 करते वक्त आपको खेत के अंदर कोई भी फसल नहीं होनी चाहिए। तो ये तो बात हुई भैया कुछ नॉन सेलेक्टिव खरपतवार नाशी के बारे में कि आपके खेतों के अंदर अगर कोई भी खरपतवार है और खेत में फसल नहीं है, इसको आप स्प्रे कर दीजिए, आपका XYZ जितने भी खरपतवार, चाहे जितने खतरनाक खरपतवार हो, वो खत्म हो जाएंगे। अब बात कर लेते हैं कुछ सेलेक्टिव खरपतवारों के बारे में। उसके अंदर पहले बात करते हैं सकरी पत्ती वाले। सकरी पत्ती का मतलब आपकी फसल है Chodi patti की है, खेत के अंदर खरपतवार है वो सकरी पत्ती वाले हैं, उसको किस तरह से ख़त्म किया जाए। तो उसके अंदर भैया टारगा सुपर है, विप सुपर है या फिर एजिल है, इस तरह के खरपतवार नाशी आती है, उनका स्प्रे कर सकते हो। जैसे कि सब्जी वाली बहुत सी फसलें होती हैं जिनके अंदर खरपतवार है सकरी पत्ती वाले वो खड़े हो जाते हैं, उसको ख़त्म करना बहुत ज़रूरी होता है, तो भैया उसके अंदर अपन ये स्प्रे कर सकते हैं। इसके अलावा फिर बात करते हैं कुछ दो चार ऐसी फसलों की जो इस टाइम पर लगी हुई, जैसे कि सोयाबीन है कि यार सोयाबीन के अंदर इस टाइम पर खरपतवार है वो उगा है। शुरुआत में हमने जब खेत की बुआई की तो उस टाइम पर हमने खरपतवार नाशी का स्प्रे किया नहीं, और अब जब हमारी फसल उगाई और हमारी फसल लगभग 15 से 25 दिन की हो चुकी है और खरपतवार हैं वो भी लगभग 2 से 3 पत्तियों के हो चुके हैं, तो उनको किस तरह से कंट्रोल किया जाए। तो भैया सोयाबीन के अंदर FMC कंपनी की गैलेक्सी नाम से एक खरपतवार नाशी आती, उसको आप स्प्रे कर सकते हो, झटका ज़रूर लगेगा आपकी फसल एक बार पीली ज़रूर पड़ेगी, लेकिन उसको आप दोबारा रिकवर कर सकते हो। इसमें भी सावधानी ये रखनी, खेत के अंदर पर्याप्त नमी होनी चाहिए, उस टाइम स्प्रे कीजिए। इसके अलावा इसके अंदर आपको ना कोई इंसेक्टिसाइड मिलानी, ना कोई फंजीसाइड मिलानी, ना कोई एनपीके मिलाना है। इसमें जो कंपनी ने डोज दे रखी है वही डोज आपको यूज़ करनी है। इसके अलावा फिर बात आती भैया धान की कि यार धान के अंदर जो खरपतवार होते हैं तो उसके लिए भैया पीआई कंपनी की नॉमिनी गोल्ड उसको अपन यूज़ कर सकते हैं, स्प्रे कर सकते हैं। तो भैया इस तरह की खरपतवार नाशी का स्प्रे करके आप अपने खेतों से खरपतवारों का निस्तारण कर सकते हो और बढ़िया उत्पादन की ओर आप बढ़ सकते हो। धन्यवाद।